Hello and welcome you all. इस video mein ham log janenge कि Aadhar Card mein kaun sa mobile number link hai, इसे kaise पता किया जाता है। तो दोस्तों ये काम बहुत ही आसान है, आप इसे Kuchh minut Mein Hi कर सकते हैं और आप इसे Bina OTP मंगवाए भी कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों हम इसे देख लेते हैं। तो इसके लिए आप यहाँ से क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद दोस्तों ये जो सर्च बॉक्स है आप इसमें सिर्फ आधार टाइप करके सर्च कर लेंगे। सर्च करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको Aadhar Card का ऑफिशियल वेबसाइट दिख जाएगा। आप यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आप स्क्रॉल करके नीचे आएंगे और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा आधार सर्विसेज। तो आधार सर्विसेज में थोड़ा नीचे आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है वेरीफाई आधार नंबर। तो आप यहाँ पे वेरीफाई आधार नंबर पे क्लिक करेंगे। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे लिखा हुआ है इंटर आधार नंबर। तो आप यहाँ पे जो 12 नंबर का आधार नंबर है आप उसे यहाँ पे टाइप करेंगे और उसके बाद यहाँ पे ये जो कैप्चा देख रहे हैं इस कैप्चे को यहाँ पे नीचे टाइप कर देंगे। दोस्तों ध्यान रखिएगा, जब आप कैप्चा फिल करें तो कैपिटल लेटर और स्मॉल लेटर का ध्यान रखिएगा। दोस्तों कैप्चा सही सही डालेंगे तभी हो पाएगा। यहाँ पर मैं आधार नंबर टाइप कर दे रहा हूँ। दोस्तों ये जो कैप्चा अगर ज़्यादा अस्पष्ट हो, आपके समझ में न आ रहा हो, तो यहाँ पे ये जो निशान देख रहे हैं दोस्तों, आप यहाँ पे क्लिक करके आप इसको दूसरा चेंज भी कर सकते हैं। ओके दोस्तों, अब थोड़ा आसान आ गया है, मैं इसे टाइप कर दे रहा हूँ। अब यहाँ पे आधार नंबर और कैप्चा फिल करने के बाद प्रोसीड एंड वेरीफाई, जी दोस्तों यहाँ पे नीचे लिखा हुआ है प्रोसीड एंड वेरीफाई पे क्लिक कर देंगे। क्लिक करते ही आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे लिखा हुआ आ गया एग्जिस्ट्स। इसका मतलब कि ये आधार वैलिड है और उपलब्ध है। और नीचे यहाँ पे लिखा हुआ है दोस्तों एज बैंड, इसका मतलब है कि ये, ये जिस व्यक्ति का आधार है उसकी आयु 10 से 20 साल के बीच में है, जेंडर मेल है, स्टेट उत्तर प्रदेश। और यहाँ पे ये जो मोबाइल लिखा हुआ है दोस्तों, तो इसके सामने इस Aadhar Card से जो mobile number link है उसका लास्ट का 3 नंबर दिखा रहा है दोस्तों। तो आप पता कर सकेंगे कि कौन सा नंबर है जो इस आधार नंबर से लिंक है। उम्मीद करता हूं दोस्तों कि जानकारी अच्छी लगी होगी। आप इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलिएगा। Thank you for watching.